आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question है कि for the correct statement use true और फॉर फॉल्स यूज एफ। अब देखो इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमें क्या गिवन है कि C O N H three whole four S O four है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि भाई S O four two negative, ठीक है, तो ये टू पॉजिटिव और एस ओ फोर टू नेगेटिव, इस तरीके से लिख सकते हैं साइन को। अमोनिया क्या होता है, न्यूट्रल लिगेंड। तो यहाँ पर देखो कॉपर कैसी ऑक्सीडेशन स्टेट में है, प्लस टू में। कॉपर का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 29, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, सॉरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी, आर्गन 18, फोर एस वन और थ्री डी टेन, ठीक है, ये हो गया। कॉपर है प्लस टू में, तो प्लस टू में है तो ये क्या हो जाएगा, थ्री डी नाइन। अमोनिया है, अमोनिया कैसा लीगेंड है, it is strong field ligand, लेकिन यहाँ पर डी में पहले ही नाइन इलेक्ट्रॉन है तो पेयरिंग तो मतलब नहीं होगी। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसको दोबारा कर लेते हैं यहाँ पर, सात आठ, और ये नौ इलेक्ट्रॉन हो गए। अब देखो यहाँ पर डी नाइन है, ये थ्री डी नाइन है, थ्री डी के आगे क्या होगा, फोर एस ऑर्बिटल होंगी और इसके आगे फोर पी ऑर्बिटल होंगी। अब जैसे ही अमोनिया अप्रोच करेगा, अमोनिया का कुछ न कुछ तो इफेक्ट होगा, पेयरिंग तो इस इलेक्ट्रॉन की करवा नहीं सकता जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो जो ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ये जंप होकर यहाँ फोर पी में चला जाएगा, ठीक है, यानी कि अब एक डी ऑर्बिटल खाली है और हमारे पास क्या है, फोर पी में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो चार अमोनिया के लिए यहाँ जगह बन गई, तो एक अमोनिया यहाँ, एक अमोनिया यहाँ, तीसरा अमोनिया यहाँ और जो फोर्थ अमोनिया होगा वो यहाँ पर। तो देखो ये जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या हो जाएगी इस केस में, D S P two hybridization, और शेप, शेप कैसे हो जाएगी मॉलिक्यूल की या कॉम्प्लेक्स की, हो जाएगी स्क्वायर प्लेनर शेप। तो याद रखना हमेशा भी जैसे कि जो थ्री डी नाइन के कंपाउंड्स होते हैं उनमें डी एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होती है, स्क्वायर प्लेनर होगा जब जब अमोनिया प्रेजेंट होगा, क्योंकि इस वक्त अमोनिया एक्ट करता है as a strong field ligand. तो यहाँ पर जो वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ प्रेजेंट है, वो इस फोर पी ऑर्बिटल में प्रेजेंट है और यहाँ भी वही लिखा हुआ है। तो ये कैसा स्टेटमेंट हो गया, बेसिकली दिस इज ट्रू। फिर बी पार्ट है कि ferrocene is sandwich as well as organometallic compound. Now ferrocene organic compound है, organometallic compound है, तो वी हैव एफ ई, यहाँ पर होता है सी पी होल ट्वाइस से फॉर्मूला बच्चे Ferrocene का। organometallic compound ऐसे होते हैं जिसमें मेटल का कम से कम एक बॉन्ड तो डायरेक्ट कार्बन के साथ बने। अब यहाँ पर जो ये सी पी होल ट्वाइस लिखा है, सी पी का मतलब होता है साइक्लो पेंटाडाइनाइल रिंग। तो स्ट्रक्चर कैसे बनता है एफ का इसका? तो हमारे ये देखो, ये, ये एक सीपी की रिंग है और ऐसे ही हमारे पास एक दूसरी रिंग होगी कुछ इस तरीके से, और जो बॉन्ड बनता है वो ऐसे, ठीक है। तो ये बच्चे देखो, इस आयरन का जो एटम है ना वो बीच में है। अब इसके ऊपर एक रिंग यहाँ पर है, एक साइक्लोपेंटाडाइनाइल की रिंग, एक इसकी रिंग नीचे है। तो दो रिंग के बीच में हम देख सकते हैं कि आयरन कैसा हो गया, एज अ सैंडविच हो गया आयरन दो रिंग के बीच में, दो सीपी के रिंग के बीच में। तो इस कंपाउंड को क्या नेम दे दिया, सैंडविच कंपाउंड हो गया। और ये organometallic compound भी, क्योंकि देखो आयरन का डायरेक्ट बॉन्ड कहाँ से बन रहा है, ये यहाँ पर सारे के सारे क्या है, सी। और इस केस में ये जो बॉन्ड दिखाया है कि इस, इस सर्कुलर पार्ट के साथ, इसका मतलब है कि ये पांचों कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है और सेम है यहाँ पर नीचे, तो नीचे भी इन पांचों कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है। और कंडीशन क्या होती है organometallic compound होने के लिए कि भाई कम से कम एक आयरन और एक कार्बन के बीच में डायरेक्ट बॉन्ड होना चाहिए, तो यहाँ पर दोनों रिंग के साथ है। तो ये स्टेटमेंट भी कैसी है, ये भी ट्रू है। फिर तीसरा पूछा हुआ कि vitamin B twelve is a complex of zinc. अब ये चीज़ गलत है, क्यों? क्योंकि विटामिन बी ट्वेल्व जो कॉम्प्लेक्स होता है उसमें कोबाल्ट प्रेजेंट होता है, ना कि जिंक प्रेजेंट होता है। तो क्वेश्चन में क्या है हमारे पास, true, true and then false. तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option number A.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।